तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि आजकल एक गेम गेमिंग इंडस्ट्री में खूब धूम मचा रहा है, जिसका नाम है Hogwarts Lagacy, बिकॉज इसमें वो सब है जो कि एक Harry potter फैन को चाहिए। तो दैट्स वाई आज मैं आपके लिए लाया हूँ दस ऐसे बेहतरीन वीडियो गेम्स जो कि बिल्कुल ही Hogwarts Lagacy के जैसे हैं एंड इन्हें आप अपने फोन में भी आराम से चला सकते हो। सो अब शुरू करते हैं बिना किसी बकलोली के। Number ten, Harry Potter and the Philosopher's Stone. So ये एक ऑफलाइन गेम है एंड इसका साइज है अराउंड टू जीबी एंड अपने नाम के अकॉर्डिंग ये Harry potter फ्रेंचाइज की फर्स्ट मूवी पे बेस्ड है, जहाँ के हमें स्टार्टिंग में ही काफी सारा मैजिकल एडवेंचर देखने को मिल जाता है एंड यहाँ हमें काफी सारे डेंजरस क्रीचर्स का भी सामना करना है, गेम के सीक्रेट्स का पता लगाना है एंड गेम की स्टोरी के मजे लेने हैं। सो इस गेम को भी आप डेफिनेटली ट्राई करना, पी एस टू एमुलेटर की हेल्प से आराम से चला लोगे इसे। Now number ninth game is Harry Potter and the Chamber of Secrets. So ये गेम भी यहाँ Harry potter फ्रेंचाइज की मूवी पे बेस्ड है, जिसका साइज है अराउंड फाइव फिफ्टी एमबी एंड इस गेम में हमें पिछले वाले गेम से भी ज्यादा बढ़िया एडवेंचर्स देखने को मिल जाते हैं, जहाँ के हम Harry potter एंड उसके दोस्तों को साथ लेकर एक बहुत ही शानदार जर्नी पर निकलते हैं, जहाँ कदम कदम पर हमारा सामना जायंट्स एंड मॉन्स्टर्स से होगा, जिन्हें कि हमें खत्म करना है, सीक्रेट्स का भी पता लगाना है और गेम के मजे भी लेने हैं। सो ये गेम भी आप डेफिनेटली ऑफलाइन खेल सकते हो, पी एस टू एमुलेटर की हेल्प से आराम से चल जाएगा। Now number eight game is Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. And हमारे लास्ट टू गेम्स की तरह ये गेम भी यहाँ पर एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी गेम होने वाला है, जो कि Harry potter मूवी पे बेस्ड है, जहाँ के आप हैरी एंड उसके दोस्तों के साथ मिलकर एक नए नवेले एडवेंचर पर निकलते हो, नए नवेले एनिमीज से भी लड़ते हो और नए नवेले सीक्रेट्स का भी पता लगाते हो और कच्चे केले के जैसे स्पेल्स बोले तो जादू का टोना टोटका भी सीखते हो। सो, इस गेम को भी आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो, बट ध्यान रहे कि आपके पास एक ढंग का सा स्मार्टफोन होना चाहिए इस गेम को चलाने के लिए। ये नहीं कि आप अपना आलू जैसा फोन लेकर आ रहे हो और फिर उसमें चला रहे हो उसे, उस पर बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा ये। Okay, anyways now our number seventh game is Harry Potter and the Goblet of Fire. So जैसा कि आप सुन और देख सकते हो कि अभी तक आए सारे गेम्स यहाँ पर Harry potter की मूवीज पे बेस्ड है और यहाँ इस गेम में भी कुछ डिफरेंट नहीं होने वाला। ये गेम भी Harry potter के एक मूवी गॉबलेट ऑफ फायर पे ही बेस्ड है, जहाँ की हमें एक बहुत ही खतरनाक टूर्नामेंट में पार्ट लेना है, जैसे कि Harry potter वाली देसी भाषा में हम क्विडिच के नाम से भी जानते हैं। लेकिन यहाँ पर कैच ये है कि यहाँ आपको ड्रैगन से भी भिड़ना है, उसका अंडा चुराना है, ओपोनेंट्स को हराना है एंड न्यू दोस्त एंड एक बढ़िया सी गर्लफ्रेंड को भी पटाना है। एंड पीसी और पी एस टू दोनों पे अवेलेबल है ये गेम, तो आराम से जाके खेल लो। Now our number six game is Lego Harry Potter years one two four. So ये गेम भी यहाँ पर एक बिल्कुल यूनिक स्टाइल का Harry potter गेम होने वाला है, जहाँ की हमें एक लेगो स्टाइल के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं एंड इस गेम में आपको टॉप डाउन व्यू देखने को मिलेगा, जहाँ की आपको तगड़े तगड़े एक्शन, तगड़े तगड़े एडवेंचर एंड एक लाजवाब सी स्टोरी भी देखने को मिल ही जाएगी। एंड हाँ, ये गेम काफी पहले पीएसपी के लिए लॉन्च हुआ था, बट डोंट वरी, आप इसे PPSSPP emulator की हेल्प से अपने पुराने या फिर नए दोनों तरह के फोन्स में आराम से खेल सकते हो। Now our number fifth game is Harry Potter and the Order of Phoenix. So ये एक ऑफलाइन गेम है एंड इसका साइज है अराउंड five fifty MB. And friends, इस गेम के बारे में और क्या ही बताऊं यार आपको, बिकॉज इस गेम में वो सब है जो कि हमारी लिस्ट के बाकी सारे गेम्स में है। कोई भी गेम बेकार नहीं बताता हूं मैं, बस अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से उनके नंबर मैं लिस्ट में एडजस्ट कर देता हूँ। सारे गेम्स अच्छे हैं। खैर, अगर इस गेम की बात करें तो इस गेम में आपको फैंटेसी ओपन वर्ल्ड, बढ़िया बॉस फाइट्स, बढ़िया बढ़िया कैरेक्टर एंड एक बढ़िया सी स्टोरी भी देखने को मिल जाएगी और उसके साथ में एक बढ़िया सी छोरी भी देखने को मिल जाएगी। सो इस बढ़िया से गेम को पक्का से ट्राई करना, पीएसपी के लिए फ्री में अवेलेबल है। लेकिन आप रुक जाओ रुक जाओ, अभी ट्राई मत करना because it's time for today's gaming question. अब इस पे भी एवडा का डावरा करूँ क्या? अब सॉरी सॉरी, वो स्पेल बैन है, मुझे पता है वो स्पेल बैन है यार, लेकिन तुम रुकते ही नहीं हो, रुक जाया करो प्लीज। खैर, आज आपको बताना है कि Harry potter सीरीज का मेन विलन का क्या नाम है। हिंट मैं जरा सा दे दूं तो वो शूर्पणखा है, उसका नाक नहीं है, और वो जॉनी सिंस की तरह गंजा भी है। सो क्लू तो मैंने बता ही दिया है, बस आपको अपनी उंगलियां, दिमाग या फिर जादुई छड़ी चलानी है और पितृदेव संरक्षणम बोल के बस आंसर का पता लगाना है। Harry potter फैंस जानते होंगे मैं किस चीज की बात कर रहा हूँ। और तब तक के लिए मैं भी बढ़ता हूँ अपने लिस्ट के नंबर फोर्थ गेम की तरफ, जो कि है Harry Potter and the Half Blood Prince. So ये भी एक ऑफलाइन गेम है, इसका साइज है around 1.3 GB and as the name suggest यहाँ आपको आधे खून वाला राजकुमार देखने को मिल जाएगा।
अबे साले।
अबे मजाक कर रहा हूँ यार, मजाक कर रहा हूँ, डंडा मत उठाया करो। पिछले तीन वीडियो से देख रहा हूँ मजाक करने पर डंडा उठा लेते हो तुम लोग, मत करो प्लीज। खैर इस गेम में काफी कुछ अलग और डिफरेंट देखने को आपको मिल जाएगा और खेलने को भी मिल जाएगा। And by that I mean कि आप यहाँ हॉगवर्ट्स नाम के एक स्कूल को एक्सप्लोर कर सकते हो, क्विडिच मैच खेल सकते हो, डिफरेंट स्पेल्स सीख सकते हो एंड ऐसे ही वेले भी घूम सकते हो अगर कोई काम धंधा नहीं है तो, या फिर एक बढ़िया सी गर्लफ्रेंड भी पटा सकते हो। खैर यही तो एक चीज है, इसके अलावा और क्या ही चाहिए आदमी को। बट बात करें अगर इस गेम को चलाने की तो आप इसे डेफिनेटली पी एस टू में चला सकते हो और पी एस पी के लिए भी अवेलेबल है और फोन में तो आपको पता ही है कैसे चलाना है। Now our number third game is Lego Harry Potter years five to seven. So ये गेम भी यहाँ एक लेगो स्टाइल का ही Harry potter गेम होने वाला है, जो कि पहले वाले लेगो गेम से भी ज्यादा बढ़िया है, बिकॉज यहाँ आपको पिछले वाले गेम से भी ज्यादा बढ़िया ग्राफिक्स, ज्यादा स्पेल्स, ज्यादा एनिमीज एंड बहुत ही ज्यादा एक्शन एडवेंचर भी देखने को मिल जाता है। बट हाँ, यहाँ पर एक अनफॉर्चुनेट न्यूज है कि ये गेम प्ले स्टोर से काफी पहले रिमूव हो गया था, लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं है, पीएसपी के लिए ये गेम अब भी अवेलेबल है। सो तुम्हें पता है ना क्या करना है, तुम समझदार हो और समझदार को इशारा ही काफी होता है। नाउ अब हम बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के नंबर सेकंड गेम की तरफ, जो कि है Harry Potter and the Deathly Hallows part one. तो ये गेम भी यहाँ पर एक बहुत ही कमाल का Harry potter गेम होने वाला है, जहाँ के आप हैरी, हरमाइनी एंड रॉन को साथ लेकर एक खतरनाक लेकिन एडवेंचरस जर्नी पर निकलते हो, जहाँ के आपका मेन और परम लक्ष्य है सेवन डिफरेंट होक्रक्सेस को डिस्ट्रॉय करना, जिससे कि आप उस शख्स को मार सकते हो जिसका नाम नहीं लिया जाता है अपेरेंटली, समझ रहे हो ना। खैर इस जर्नी में आपको तरह तरह के विलन्स एंड मॉन्स्टर्स भी दिखेंगे, जिनका आपको सामना करना है, उन्हें खत्म करना है और उन्हें मजा भी चखाना है। सो इस गेम को भी आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, पीसी एंड वी कंसोल्स के लिए ऑलरेडी ये गेम अवेलेबल है। ओके, सो अब हमारी लिस्ट का सबसे बेस्ट, एकदम फाड़ू, एकदम नंबर वन बोले तो एक्सप्लोसिव गेम आ गया है, जिसका नाम है none other than Harry Potter and the Deathly Hallows part two. So I know game का नाम तो यहाँ पर काफी लंबा चौड़ा है, बट उसी के अपोजिट गेम में काफी ज्यादा मस्ती होने वाली है, जहाँ की हमें फाइनली लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट एंड उसके पंटेरों का सामना करना है। सो, इस गेम में हमें Harry Potter and the Deathly Hallows part one के ही आगे की स्टोरी दिखाई जाएगी, जहाँ की अगेन आप हैरी, रॉन एंड हरमाइनी का रोल प्ले करते हो, न्यू फ्रेंड्स भी बनाते हो, या फिर मैं यूं कहूँ कि गवाते भी हो, क्योंकि मर भी जाते हैं कई लोग। अब खैर खैर नो स्पॉयलर्स। एंड सो यहाँ आपको अब तक सीखे गए सारे स्पेल्स यूज करके वोल्डेमॉर्ट को हराना है। एंड हाँ, ये गेम Harry potter सीरीज का लास्ट गेम था जो कि अपने टाइम पे काफी ज्यादा फेमस हुआ था। सो इस गेम को भी आप देसी जुगाड़ लगा के अपने फोन में चला सकते हो। अब मैं नहीं बताऊंगा कैसे, मुझे मेरा चैनल नहीं उड़वाना। तो दोस्तों इसी के साथ आज की वीडियो का यही होता है समापन। बट जाने से पहले इस वीडियो को लाइक तो कर ही देना, because today's like aim is 1999 likes. और हाँ, लगे हाथ अगर तुम अब लाइक्स कर ही रहे हो तो हमारे एंड्रॉइड गेम Funny Runner को भी जरूर से चेकआउट कर लेना, बिकॉज ये गेम फ्री है, ऑफलाइन है एंड बहुत ही कम साइज में भी अवेलेबल है, विच बेसिकली मींस कि आपके पुराने से पुराने दीवार में धसे फोन में भी आराम से चल जाएगा। सो अब जरूर से हमारे इस गेम को ट्राई करना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो यार अब मैं भी चलता हूँ, क्योंकि मुझे भी अब जादू सिखाने जाना है। बाय।
ਏ ਬੀ ਸੀ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਮਜ਼ੇ ਲੈਣ ਪੱਬ ਗਿਆ ਸੀ।
ਪੱਬ ਗਿਆ ਸੀ ਆਹੋ ਪੱਬ ਗਿਆ ਸੀ ਚਿਰਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਵਿਛੜੇ।
ओए राजू इधर आना, मेरी स्पेल बुक कहाँ रख दी यार तूने? क्या कहा? रद्दी वाले को दे दी? अबे जब भी मैं सोचूं कि पैरों के नीचे झाड़ू को दबा रखी है उस बंदे ने, भाई उड़ के चला गया झाड़ू से यार। पागल है क्या तू राजू? रुक जा, अभी तेरे पे घोंघे खाओ स्पेल का इस्तेमाल करता हूँ मैं।